Star उत्सव के popular daily soap Sapna Babul ka Bidaai में तरुण साक्षी के सामने ड्रामा कर रहा है, जिसके बहकावे में साक्षी आ गई है। वहीं कौशल्या निवास में सब परेशान है कि साक्षी रात के टाइम में कहाँ गई। अगले दिन विनीत और प्रकाश चंद साक्षी को ढूंढ कर लाते हैं, जिस पर साक्षी कहती है कि मैं बहुत परेशान थी। तब प्रकाश चंद कौशल्या उसे समझाते हैं। तभी अनमोल Ragini वहां आते हैं राखी के लिए और साक्षी के लिए नेक भी लाते हैं, जिसके बाद सब राखी सेलिब्रेट करते हैं। Ragini Sadhna की राखी भी विनीत को बांधती है, साक्षी भी विनीत को राखी बांधती है। विनीत मालती Ragini को सेट गिफ्ट करते हैं, जिसका हुक निकल जाता है। Ragini उसे ठीक कराने शॉप में देती है। वहीं शॉपकीपर Ragini को सेट दिखाते हैं, जो साक्षी का एंगेजमेंट का सेट होता है। Ragini उस सेट को पहचान लेती है। वो पूछती है कि ये सेट आपको कहाँ से मिला? तब वो बताते हैं कि एक जवान लड़का आया था जो ये बेच कर गया। Ragini सोचती है कि ये तो वही हार है। तब शॉपकीपर Ragini के मांगने पर उस लड़के का एड्रेस और नंबर उसे देते हैं। बाहर Ragini अनमोल को सब बताती है। Rajvansh हाउस में खुशी Ragini के लिए ड्रेस पसंद करती है, पर तमन्ना कहती है कि जाओ खुशी, अपनी नई मम्मा को ये ड्रेस दे दो। वहाँ Ragini आती है। शाम को Ragini साक्षी को अपना एंगेजमेंट वाला सेट पहनने को बोलती है। तब साक्षी बहाना बनाती है कि वो मैं हार घर पर ही भूल आई। वो घबरा जाती है। Ragini का शक और मजबूत हो जाता है, जिसके बाद खुशी गुनी को बताती है कि उसने Ragini के लिए ड्रेस पसंद की थी, पर टैमी के कहने पर वो ड्रेस मुझे नई मम्मा को देनी पड़ी। Ragini ये सुन लेती है। फंक्शन स्टार्ट होता है जब अनमोल Ragini को कॉल करके सब बताता है कि सीसीटीवी पर उस लड़के को देखा और उसका नाम अजय है। Ragini साक्षी डांस परफॉर्मेंस देते हैं। मीनवाइल अनमोल उस आदमी के पास जाता है। अनमोल के धमकाने पर वो सब बताने को रेडी होता है। अनमोल उसे Rajvansh हाउस लेकर जाता है। तब वो वसु को वो हार दिखाता है। Ragini सारी बात सबको बताती है, पर साक्षी वहाँ वही हार पहनकर आती है और सब शॉक्ड हो जाते हैं। तब अनमोल कहता है कि प्लीज़ मुझ पे बिलीव करिए, इस आदमी ने मेरे सामने माना था कि तरुण और साक्षी ने ये हार इसे दिया था बेचने के लिए। Ragini भी अनमोल को सपोर्ट करते हुए कहती है कि ये मुझे हॉस्पिटल में भी मिला था, ये इन दोनों से मिला हुआ है। पर वसुंधरा Ragini पर नाराज़ होती है कि हमें तुमसे ये उम्मीद नहीं थी Ragini. कौशल्या भी कहती हैं कि तुम्हें वसुंधरा जी से और साक्षी से माफ़ी मांगनी चाहिए। बाद में Ragini परेशान है जब अनमोल Ragini को दिलासा देता है। Ragini कहती है कि कहीं कुछ तो गड़बड़ ज़रूर है, उसने इतने कम समय में हार का इंतज़ाम कैसे किया। मीनवाइल तरुण अजय को बताता है कि उसने पहले ही डुप्लीकेट हार बनवा लिया था। अगले दिन Aalekh की हल्दी की रस्म हो रही है। सब हल्दी लेकर कौशल्या निवास जाते हैं। Ragini साक्षी से कहती है कि ये जो तुम शादी का दिखावा कर रही हो ना, वो दौलत हासिल करने के लिए कर रही हो और तुम तरुण के साथ अपनी लाइफ स्पेंड करना चाहती हो। तुम क्यों मम्मी जी को धोखा दे रही हो? तुम्हें कितने रुपए चाहिए मुझे बताओ, पर मेरा परिवार का पीछा छोड़ दो। तभी वहाँ कौशल्या आ जाती है और साक्षी उनके सामने नाटक करने लगती है। कौशल्या Ragini पर नाराज़ होती हैं, जिस पर Ragini कहती है कि अब मैं सबके सामने सच्चाई लाकर रहूँगी। हल्दी के बाद साक्षी की तबीयत गड़बड़ होने लगती है, जिस पर मालती कहती है कि मैं डॉक्टर को बुलाती हूँ, जिससे वो घबराकर उसे मना कर देती है।
मीनवाइल प्रकाश चंद कौशल्या से कहते हैं कि आप इसलिए शादी चाहती हैं ताकि Ragini और तमन्ना के बीच में जो दूरी आपने महसूस की है वो मिट जाए, जिस पर कौशल्या कहती है कि मैं तो बस साक्षी के फैसले का मान रख रही हूँ। वहीं Ragini अनमोल को साक्षी के बारे में सब बताती है कि उसने क्या किया। अनमोल कहता है कि अब हमें पुलिस की मदद लेनी ही होगी। सो गाइज, आप लोग कितने एक्साइटेड हैं आने वाले एपिसोड्स के लिए, हमें comment करके ज़रूर बताइएगा। ऐसे ही वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल को और साथ में जो बेल आइकन है उसको ऑल पर करिएगा ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। Bidaai के बाकी वीडियोस आप आई बटन पर देख सकते हैं, अगर वो आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो आप मुझे सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ भी मैं काफ़ी सारे वीडियोज़ पोस्ट करती रहती हूँ। अब मैं मिलती हूँ आप लोगों से अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.